Hello everyone, welcome back. देखिए यूपी ट्रिपल एस से जो वीडियो की परीक्षा चल रही थी दो दिन से, उसमें जो पेपर लीक होने की बात देखिए पूरी तरह से सिद्ध हो गई है, सामने आ गई है। अब देखिए हुआ क्या है, इसमें कुछ गैंग का ही पता चला है जो पैसे लेकर मतलब सॉल्वर बैठाकर जो मुन्ना भाई का ट्रेंड अभी तक चला आ रहा है। इसमें कुछ आयोग की भी गलती है कि पेपर बाहर आया कैसे, जब पेपर अंदर ही जमा हो रहा था तो बाहर कैसे आया, व्हाट्सअप पे कैसे लीक हुआ, फेसबुक पे कैसे पहुंच गया। देखिए ये गैंग का पता चला जो पाँच लाख रुपए वसूलते थे और सॉल्वर को देते थे एक लाख, मतलब जिस पार्टी को, जिस विद्यार्थी से ये जो सौदा तय करते थे उसमें पाँच लाख रुपए बोलते थे ये कि हाँ हम पेपर करा देंगे, और अपना मुन्ना भाई मतलब सॉल्वर बैठाकर उसकी जगह बैठाते थे और एक से पाँच लाख रुपए वसूलते थे। और देखिए ऐसा कहाँ हुआ है, ऐसा हुआ यूपी की कैपिटल में, किसी और ज़िले में नहीं, सीधे यूपी की कैपिटल में ऐसा हुआ है, जहाँ लखनऊ और गोरखपुर में छापेमारी से सॉल्वर पर तीन अभ्यर्थी संघ सॉल्वर गैंग का मास्टरमाइंड भी पकड़ा गया है। व्हाट्सएप के जरिए कराते थे ये लोग पेपर लीक। अभी देखिए इसमें पढ़िए क्या लिखा है। देखिए ग्राम विकास अधिकारी और समाज कल्याण पर्यवेक्षक पद के लिए भर्ती आयोजित की गई थी। इसी दौरान सूचना मिली कि राजधानी के जनकपुर स्थित कृष्णा कॉन्वेंट इंटर कॉलेज में सॉल्वर किसी अन्य परीक्षार्थी की जगह पर बैठकर पेपर दे रहा था। पाँच लाख रुपए वसूलते थे, एक लाख रुपए सॉल्वर को देते थे एग्ज़ाम कराने का। तो देखिए ये पेपर फिर से होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों को इससे नुकसान होगा और ये पेपर कैंसिल नहीं करा। देखिए इतना बड़ा आयोग है, ये कैसे गलतियाँ कर देते हैं, गवर्नमेंट क्या कर रही है पता नहीं, कुछ क्या हो रहा है। यहाँ देखिए क्या लिखा है। देखिए एसएसपी विक्रम सिंह के मुताबिक गैंग के सरगना डॉक्टर शरद कुमार सिंह ने बताया कि पूरे राज्य में उसके गैंग के सदस्य देखिए एक्टिव हैं और अभ्यर्थी उन्हें एग्ज़ाम निकलवाने के लिए एवज में दस से बारह लाख रुपए की डील करते थे। देखिए यहाँ इनकी अरेस्टिंग हो गई है। देखिए सरगना है शरद कुमार सिंह, कॉमा उत्तम कुमार। देखिए स्कूल मैनेजर भी इसमें शामिल था नरेंद्र कुमार श्रीवास्तव, कुमार मुकेश कुमार, अनिल कुमार सिंह। देखिए कक्ष निरीक्षक तक आनंद कुमार, चंद्र प्रकाश शुक्ला, आनंद वर्मा, मनोज कुमार सिंह, आनंद कुमार पटेल, वैभव कुमार। और देखिए अभ्यर्थी कौन कौन है इसमें। देखिए परमात्मा प्रसाद, शैलेंद्र वर्मा, कमलेश कुमार और नीरज पाल। देखिए ये अभ्यर्थी हैं जिनकी जगह पर सॉल्वर पेपर दे रहे थे। इनका भी जो जो डिटेल्स है वो पुलिस ने पता कर लिया, जिससे कि सॉल्वर इसमें पकड़े गए हैं और जो उनका सरगना है वो भी पकड़ा गया है। अब देखिए करते क्या थे, देखिए स्कूल एक हायर कर लेते थे उसके प्रिंसिपल से मिलकर, और जो जो कक्ष निरीक्षक के रूप में जो ड्यूटी लगती थी इनके अपने लोगों को लगवाते थे, ताकि पूरी तरह से पेपर आराम से वहाँ जो बायोमेट्रिक बायोमेट्रिक का जो इस बार हुआ था वो सब उन्हीं की देखरेख में हो जाए और काम इनका पूरी तरह से बन जाए। लेकिन देखिए काफ़ी ऐसा एग्ज़ाम में सॉल्वर पकड़े जाते हैं और जिस एग्ज़ाम में पकड़े जाते हैं ये पेपर लीक भी है, कल व्हाट्सअप पे और फेसबुक ग्रुप पे चल रहा था फर्स्ट मीटिंग का बाईस तारीख का दोपहर का भी, तेईस तारीख की फर्स्ट मीटिंग का भी। तो देखिए पेपर पूरी तरह से ये यहाँ पे सिद्ध हो चुका है कि लीक हो गया है और इसका रिज़ल्ट निकालने का कोई फ़ायदा नहीं है, जिससे अगर ये कैंसिल नहीं किया गया तो भारी विद्यार्थियों को जो पढ़ते हैं सही में उनको बहुत नुकसान हो जाएगा। और कानपुर गोरखपुर में भी दबोचे गए हैं विद्यार्थी। देखिए यहाँ 88 परसेंट ने परीक्षा छोड़ी है और केवल 100 में से 12 प्रतिशत अभ्यर्थी ही परीक्षा देने के लिए गए थे। देखिए कार्रवाई इनके खिलाफ होगी, सात के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया पचास हज़ार रुपये में बेचकर। देखिए पचास हज़ार रुपये में बेच रहे थे उत्तर पुस्तिका। तो देखिए जब आयोग ने कहा है कि पेपर का पूरा का पूरा पेपर वहीं जमा हो जाएगा तो उत्तर पुस्तिका बाहर कैसे जा रही है। अब देखिए यूपी ट्रिपल एस सी के जो भी चेयरमैन हैं इसमें वो सबका पूरा जो दायित्व उन्हीं के पास है कि उनकी देखरेख में ये सब हो रहा होगा या फिर उनको नहीं पता होगा कि कैसे हुआ पेपर बाहर कैसे गया। बाकी जो बाहरी दुनिया में तो कुछ हैं एक से एक जो नहीं चाहते कि केवल पढ़ने वाले विद्यार्थियों की नौकरी लगे, वो चाहते हैं कि हाँ भाई पैसे दो और नौकरी लग जाए। तो ऐसा होता रहता है एग्ज़ाम में, बहुत सारे एग्ज़ाम में, लेकिन अगर ऐसा किसी एग्ज़ाम में होता है तो बिल्कुल भी उस पेपर का रिज़ल्ट आना उचित नहीं है। वो हंड्रेड परसेंट उसको कैंसिल करा के दोबारा परीक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें आयोग की गलती है, इसमें प्रशासन की गलती है कि ऐसा क्यों हुआ। तो चलिए देखते हैं अब होता क्या है। आयोग अपनी वेबसाइट पर कुछ लीगली एक्शन, कुछ लीगली नोटिस डालेगा नहीं डालेगा, जिससे पता चल सके कि पेपर कैंसिल होगा या नहीं। आपकी राय कमेंट में लिखकर बताइए, ये पेपर कैंसिल होगा या होगा या नहीं होगा।